Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप digipay से आप अपने account में कैसे पैसे को transfer करते हैं। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको लेटेस्ट वर्जन का digipay इंस्टॉल होना चाहिए आपके कंप्यूटर में। तो यहाँ पे मेरा इंस्टॉल है, मैं इसे ओपन करता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा खुल गया है। यहाँ पे अभी हमारा वर्जन है 6.7, ठीक है। तो यहाँ पे इसे टिक करके आप अपना यहाँ पे सी एस सी I D डालेंगे और इसे प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तीन चार ऑप्शन आएगा वेरिफिकेशन का। आप अपने आधार में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस पर आपका ओ टी पी जाएगा। देख सकते हैं get O T P on register mobile. तो इस पर हम जनरेट ओ टी पी करते हैं। अब मेरे मोबाइल पे आएगा एक ओ टी पी। तो मैसेज आ चुका है मेरे मोबाइल पे 116553। वेरीफाई करता हूँ मैं। वेरीफाई करने के बाद आपको यहाँ पे बायोमेट्रिक से आपका थंब को भी स्कैन करेगा ये। तो मैं इसे स्कैन कर लेता हूँ। तो ये हमारा स्कैन हो चुका है और ये हमारा खुल गया है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं जैसा कि अभी हमारे वॉलेट में आठ हज़ार दो सौ सड़सठ रुपये है। अभी क्या है कि eshram card का मेरे account में अभी उसका कमीशन आया हुआ है। तो कितना कमीशन आया वो भी दिखा देता हूँ आपको। तो छः हज़ार छः सौ तेरह रुपये का कमीशन आया है ई श्रम का। देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है eshram कमीशन। अब इसमें प्रॉब्लम यह है कि इसमें और भी कुछ लिखा हुआ नहीं रहता है कि कब से कब तक का ये कमीशन है और कितने श्रम कार्ड का कमीशन है, ये कुछ लिखा हुआ नहीं है। तो कोई बात नहीं, हम तो अभी इसे विड्रॉ करना चाहते हैं। तो विड्रॉ करने के लिए क्या है, आपको अपने वॉलेट में डेढ़ सौ रुपये कम से कम आपको छोड़ना पड़ेगा। पूरा का पूरा अगर आप इसे विड्रॉ करना चाहेंगे तो ये नहीं होगा, कम से कम डेढ़ सौ रुपये आपको इसमें वॉलेट में हमेशा रखना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें से डेढ़ सौ रुपये माइनस करते हैं, eight two six zero, six seven है लेकिन सिक्स ज़ीरो से लेते हैं, माइनस वन फिफ्टी। तो हम इसमें से आठ हज़ार एक सौ रुपये निकाल सकते हैं, यानी कि इक्यासी सौ रुपये, ठीक है। दस है लेकिन दस छोड़ देते हैं, तो इक्यासी सौ रुपये निकालते हैं। तो इसमें क्या करना है आपको, यहाँ पे कुछ नहीं करना, आपको payout पे क्लिक करना है। यहाँ पे payout का ऑप्शन है, payout पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे इंटर सी एस सी I D के लिए पूछ रहा है आपको, तो सी एस सी I D आप सही से देख के चेक कर लें और वेरीफाई करें।
यहाँ पे वेरीफाई करेंगे, आपको यहाँ पे दिख जाएगा account नेम और आपका account नंबर वगैरह सब चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे टिक करेंगे और यहाँ पे अमाउंट लिख देंगे जैसा कि था हमारा एट्टी वन हंड्रेड। ओके, अब यहाँ पे किस तरह से आप अपने account में चाहते हैं पैसा, एन ई एफ टी या I M P S. N E F T में हो सकता है कि एक दिन का समय लग जाए, लेकिन आई एम पी एस जो है विद इन सेकेंड आपके account में क्रेडिट हो जाएगा। ठीक है, तो इसे करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं और फिंगर अपना स्कैन करते हैं, हमारे account में पैसा चला जाएगा। तो स्कैन हो गया हमारा। ये प्रोसेस इस तरह से चलेगा, एक सौ सोलह सेकेंड, पंद्रह सेकेंड, और मेरे मोबाइल में अब मैसेज आएगा। आप देख सकते हैं ये हो चुका है, इक्यासी सौ रुपये सक्सेसफुल ट्रांजैक्शन हो गया है। और अब मेरे account में जो है आप देख सकते हैं चार्ज भी हमारा कटा पाँच रुपये का और जीएसटी कटा है ज़ीरो पॉइंट कुछ। आप देख सकते हैं मैसेज भी आ चुका है हमारे पास। हाँ, account में आ चुका है मेरा पैसा। ठीक है, तो अब दोबारा से यहाँ पे डैशबोर्ड में जाके देखेंगे। यहाँ पे अभी हमारा इतना ही दिखाई दे रहा है, लेकिन पासबुक में आके रिफ़्रेश करेंगे तो इसकी एंट्री हो जाएगी हमारे पासबुक में। और यहाँ से फिर से जब देखेंगे तो यहाँ पे एक सौ इकसठ रुपये का बैलेंस हमारा अभी वॉलेट में दिख रहा है। ठीक है, तो उम्मीद है ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। और आगे भी ऐसे ही वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.